अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। फ्रेंड, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं किस तरह से आप अपने Mobile को यूज़ करते हुए उस पर एक यूट्यूब का चैनल क्रिएट कर सकते हैं, किन किन चीज़ों की रिक्वायरमेंट होगी, किन किन स्टेप को फॉलो करने के बाद आप एक सेफ और सिक्योर YouTube channel ओपन कर सकते हैं। आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ यही शेयर करने वाला हूं। फ्रेंड, हमने सोचा क्यों ना एक यूट्यूब की प्रॉपर सीरीज शुरू की जाए जिससे लोगों को अवेयरनेस दी जाए कि आप भी यूट्यूब का चैनल क्रिएट करके उस पर वीडियोस अपलोड करके आप भी डॉलर्स के अंदर अर्निंग स्टार्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड, ये यूट्यूब सीरीज़ की पहली वीडियो है, तो हम इस चैनल के ऊपर एक प्रॉपर सीरीज़ लेकर आएंगे जिसके अंदर आपको यूट्यूब का चैनल बनाने से लेकर आपकी यूट्यूब मोनेटाइजेशन तक पूरी डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। तो इसमें मैं पूरी एक प्लेलिस्ट क्रिएट कर दूंगा, आप प्लेलिस्ट में भी वॉच कर सकते हैं। लेकिन ये आज की पहली वीडियो होने वाली है इस सीरीज़ की, जिसके अंदर मैं आपके साथ शेयर करूंगा किस तरह से आप सेफ सिक्योर अपना YouTube channel क्रिएट कर सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा लोगों के माइंड में काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस हैं, वो भी क्लियर करने की मैं कोशिश करूंगा इस सीरीज़ के अंदर, और काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव बातें भी हैं, वो भी आपके साथ शेयर करनी है। तो फ्रेंड, शुरू करते हैं। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगा कि किस तरह से आप अपने YouTube channel को क्रिएट कर सकते हैं Mobile से। और काफ़ी ज़्यादा लोगों के माइंड में ये भी क्वेश्चन आता है कि क्या हमारे पास जो पुरानी जीमेल आईडी है, क्या हम उसी पर ही अपना चैनल क्रिएट कर लें। मैं फ्रेंड वो भी आपके साथ शेयर करूंगा कि आपको करना चाहिए भी या नहीं करना चाहिए। तो शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। तो फ्रेंड, हम बात कर रहे थे कि किस तरह से आप यूट्यूब का चैनल क्रिएट कर सकते हैं। फ्रेंड, सबसे पहले मैं आपका माइंड में जो क्वेश्चंस है उसको क्लियर करता चलूं। आपके माइंड में क्वेश्चन है कि जो हमारे पास पहले से पुरानी जीमेल आईडी पड़ी हुई है, क्या हम उसी पर ही यूट्यूब का चैनल क्रिएट कर लें? फ्रेंड, मैं आपको ये सुजेस्ट नहीं करूंगा। अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए यूट्यूब पर काम करना चाहते हैं, यूट्यूब से अर्निंग करना चाहते हैं, तो आप एक पर्सनल अपनी जीमेल आईडी बना लें। जो आपकी पुरानी जीमेल आईडी है वो काफ़ी जगह यूज़ हुई होगी, तो हो सकता है वो आपकी जीमेल आईडी इतनी ज़्यादा सिक्योर ना हो। इसीलिए मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि आप एक पर्सनल अपनी जीमेल आईडी क्रिएट कर लें। वो भी मैं शेयर करूंगा कि आपने किस तरह से जीमेल आईडी क्रिएट करके उस पर चैनल बनाना है, ताकि वो आपकी जो जीमेल आईडी हो वो सिक्योर हो जाएगी। उसका पासवर्ड आप एक स्ट्रॉन्ग सा लगाइएगा, जिससे जो आपकी जीमेल होगी, आपका चैनल होगा, वो भी सिक्योर रहेगा। तो मैं आपको लेफ्ट साइड पर Mobile की स्क्रीन रिकॉर्डिंग शो करा के स्टेप बाय स्टेप शेयर भी करूंगा कि किस तरह से आपने जीमेल आईडी बनाकर अपना चैनल ओपन करना है। इन स्टेप्स को आप ध्यान से समझ लीजिएगा, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि आप जैसे ही वीडियो को स्किप कर देंगे हो सकता है कुछ ऐसा इंपॉर्टेंट पार्ट हो जो आपके लिए ज़रूरी हो, वो आप स्किप कर दें। तो लेफ्ट साइड पर मैं Mobile की स्क्रीन रिकॉर्डिंग शो कर रहा हूं। सिंपल आपने गूगल पर आ जाना है। जैसे आप गूगल पर आएंगे आपको ऊपर एक लोगो शो हो रहा होगा, आपने सिंपल इस लोगो पर क्लिक करना है। जैसे आप लोगो पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपकी जीमेल आईडीज ओपन हो जाएंगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपकी एक जीमेल आईडी होगी, आप उसके एरो पर क्लिक कीजिएगा, आपकी जितनी भी जीमेल आईडीज होंगी वो आपको शो होना स्टार्ट हो जाएंगी।
आपने सिंपल स्क्रॉल करके नीचे आना है, आपने add your and other account यहाँ पर क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप वहाँ पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपका फिंगरप्रिंट मांग लेगा, आपने अपना फिंगरप्रिंट यहाँ पर दे देना है, या आपका जो पिन होगा वो आप दे दीजिएगा। जैसे ही आप वो करेंगे थोड़ी सी लोडिंग लेगा, जैसी लोडिंग लेगा आप नेक्स्ट स्टेप पर मूव हो जाएंगे। अब जैसे आप नेक्स्ट स्टेप पर मूव होंगे, यहाँ पर आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ पर वो कह रहा है क्रिएट एन अकाउंट, आपने क्रिएट एन अकाउंट पर क्लिक करना है। यहाँ पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपको दो ऑप्शन शो हो जाएंगे, from myself to manage my business. आपने करना है टू फ्रॉम my self, आपने my self के ऊपर क्लिक कर देना है। आपने my self का ही अकाउंट बनाना है, जीमेल my self की ही बनानी है। सिंपल आप फ्रॉम my self पर क्लिक कर देंगे। जैसे आप फ्रॉम my self पर क्लिक करेंगे, आगे सबसे पहले आपसे फर्स्ट नेम पूछेगा। आपका जो फर्स्ट नेम है आपने वो पुट करना है। यहाँ पर मेरा नाम अली रज़ा है तो मेरा फर्स्ट नेम अली होगा, तो मैं यहाँ पर अली लिख लेता हूँ। और मेरा जो लास्ट नेम है वो रज़ा है, तो यहाँ पर मैं रज़ा को लिख लेता हूँ। जैसे ही मैंने रज़ा को लिखा, आगे मैं सिंपल इसको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दूंगा। जैसे ही मैं नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करूंगा, आपके सामने आ जाएगा इस तरह का इंटरफेस। यहाँ पर आपने अपनी डेट ऑफ बर्थ लिखनी है, अपना ईयर लिखना है और नीचे आपने अपना जेंडर सेलेक्ट करना है। तो सिंपल मैं डेट लिख लेता हूँ, मैं कब पैदा हुआ, बारह को पैदा हुआ, और अपना मंथ भी यहाँ पर सिलेक्ट कर लेता हूँ। मेरा मंथ है जी फर्स्ट और इसके बाद ईयर है जी दो हज़ार एक। ठीक हो गया। अब जैसे ही मैंने यहाँ पर क्लिक किया, अब नीचे जेंडर की बारी आ गई। तो अगर आप मेल हैं तो आप मेल पर क्लिक करेंगे, अगर आप फीमेल हैं तो आप फीमेल पर क्लिक करेंगे। तो मैं मेल हूँ, मैं सिंपल मेल पर क्लिक करता हूँ। जैसे ही मैंने मेल पर क्लिक किया, अब इनकी रिक्वायरमेंट सारी पूरी कर दी। अब मैं सिंपल नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दूंगा। जैसे ही मैंने नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक किया, अब यहाँ पर आपने अपना एक एड्रेस लिखना है जो आपकी जीमेल का एड्रेस होगा। वो आपने किस तरह करना है, उसके अंदर आपके जो करैक्टर्स होने चाहिए, उसके अंदर आपके अल्फ़ाबेट्स होने चाहिए, तभी आप एक जीमेल एड्रेस क्रिएट कर पाएंगे। अगर आप इस तरह से नहीं करते तो वो आपको बार बार एरर से एरर देता चला जाएगा। तो सिंपल यहाँ पर मैं अपना एक जीमेल एड्रेस बना लेता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने एक छोटा सा एड्रेस बना लिया जिसके अंदर छोटा ए छोटा R three five one one six nine seven. ठीक हो गया। एक छोटा सा मैंने एड्रेस बनाकर सिंपल यहाँ पर आपने भी इसी तरह का कोई एड्रेस बना लेना है। अगर आपको एरर देगा, इसका मतलब है जो आप एड्रेस बना रहे हैं वो इस वक्त किसी और के यूज़ में है। तो आपने एक छोटा सा एड्रेस बनाकर जो आपको याद भी रहे, वो करने के बाद आपने सिंपल नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर वो कह रहा है क्रिएट अ स्ट्रॉन्ग पासवर्ड। यहाँ पर आपने एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड क्रिएट करना है। स्ट्रॉन्ग पासवर्ड से मुराद कि आपके यहाँ पर जो आप पासवर्ड लगाएंगे उसके अंदर आपके अल्फ़ाबेट्स होने चाहिए, आपके करैक्टर्स होने चाहिए, स्मॉल होने चाहिए, लार्ज होने चाहिए। आप जितना हो सके उतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग पासवर्ड अपना क्रिएट कीजिएगा। सिंबल्स भी यूज़ कीजिएगा ताकि आपका पासवर्ड और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाए। यहाँ पर मैं सिंपल अपना एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड लगा लेता हूँ। वो पासवर्ड आपने याद भी रखना है। अगर आपका चैनल लॉग आउट भी हो जाए तो आपको जीमेल का वो पासवर्ड पता हो ताकि आप दोबारा लॉग इन कर सके। तो ये पासवर्ड आपने याद रखना है। सिंपल पासवर्ड लगाने के बाद आपने सिंपल नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर कह रहा है ऐड फोन नंबर। सिंपल आप स्क्रॉल करेंगे, स्क्रॉल करके नीचे आएंगे, यस I am in.
ठीक है, सिंपल आपने यस I am इन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप I am इन पर क्लिक करेंगे, आगे कह रहा है रिव्यू योर अकाउंट, ठीक है, आप अपना रिव्यू कर लीजिएगा अकाउंट का। नेम है अली रज़ा, ठीक हो गया, बिल्कुल ठीक है, अली रज़ा ही नेम है। और नीचे कह रहा है आपका एड्रेस भी यही है, जी बिल्कुल यही हमने एड्रेस लगाया था। अब सिंपल नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आगे इनकी टर्म एंड कंडीशंस आ जाएंगी। तो सिंपल आपने ऊपर स्क्रॉल करके I am agree पर क्लिक कर देना है। सिंपल I am agree पर मैंने क्लिक कर दिया। जैसे ही आप I am agree पर क्लिक करेंगे, आपकी एक जीमेल आईडी क्रिएट हो जाएगी जो कि एक सेफ होगी, सिक्योर होगी, ठीक है। आगे भी टू स्टेप वेरिफिकेशन है और भी काफ़ी ज़्यादा इनकी चीज़ें हैं जो कि आपके साथ शेयर करनी है, इसीलिए तो एक यूट्यूब की प्रॉपर सीरीज़ बन रही है। तो फ्रेंड, आप अभी चैनल पर न्यू आए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को लाजमी से ऑन कर लें ताकि नेक्स्ट वीडियो का जो नोटिफिकेशन है वो आपको पहुंच सके। अब आपकी एक जीमेल आईडी बन चुकी है। अब आपने सिंपल क्या करना है, आपने सिंपल यूट्यूब को ओपन कर लेना है। मैं सिंपल बैक आता हूँ, बैक आने के बाद मैं यहाँ से यूट्यूब को ओपन करता हूँ। आपने ऊपर लोगो आपको शो हो रहा होगा, आपने सिंपल इस लोगो पर क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप इस लोगो पर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ अकाउंट्स आ जाएंगे। आपने सिंपल एरो वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ पर आपने वो मेल आईडी तलाश करनी है जो हमने अभी न्यू बनाई है। सिंपल स्क्रॉल करके मैं आपको दिखा देता हूँ हमने कौन सी एक मेल आईडी बनाई थी जो न्यू बनाई थी। तो हमने अली रज़ा के नाम से बनाई थी। यहाँ पर आप देख सकते हैं A R three five one one six nine Gmail dot, ठीक हो गया, अली रज़ा, ठीक है। नो चैनल, अभी तक उस पर कोई चैनल नहीं बना। सिंपल मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूं। जैसे ही मैंने इसको सिलेक्ट किया, आप यहां पर देख सकते हैं मेरा लोगो भी चेंज हो चुका, ठीक है। अब हमने चैनल क्रिएट करना है। सिंपल इसी लोगो पर दोबारा क्लिक करूंगा, योर चैनल, ठीक है। आपको सेकंड पे ऑप्शन नजर आ रहा होगा, आपने सिंपल यहां पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर देखें आपके सामने आ जाएगा पिक्चर, आपका लोगो। यहाँ पर आप अपना एक लोगो लगाएं। लोगो लगाने के बाद यहाँ पर आपने अपना नेम चेंज करना है। सिंपल मैं लोगो लगा लेता हूँ। सबसे पहले मैं लोगो पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप अपनी पिक्चर को चूज कर लीजिएगा, ठीक है। आपने अपने चैनल के हिसाब से यहाँ पर लोगो लगाना है। मैं कैजुअली कोई भी लोगो यहाँ से चूज़ कर लेता हूँ। सिंपल मेरे पास ये पड़ी हुई है, इस वक्त मैं यही चूज़ कर लेता हूँ। आपने अपने चैनल के हिसाब से लोगो लगाना है। जैसे सिंपल यहाँ पर मैंने क्लिक करके एक छोटा सा लोगो भी लगा लिया जो मेरी पिक्चर बन गई है। अब बात कर लेते हैं नीचे नेम। आपने यहाँ पर अपने चैनल का नेम लिखना है। सिंपल हमने अली रज़ा लिखा हुआ था। आपने अपने चैनल का नेम आपने अपनी कैटेगरी के हिसाब से लिखना है। यहाँ पर मैं आपको छोटी सी टिप देता चलूँ, आपका चैनल का नाम जितना छोटा होगा उतना ज़्यादा आपका चैनल वायरल होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। मैं आपको एक टिप देता चलूँ कि आपका जो चैनल का नेम होना चाहिए मिनिमम टू वर्ड्स का और मैक्सिमम थ्री वर्ड्स का। आपका जितना चैनल का नेम बड़ा होगा उतना ज़्यादा आपका चैनल रैंक नहीं करेगा, सर्च बेस के अंदर नहीं आएगा। तो आपने क्या करना है, मिनिमम टू वर्ड्स का और मैक्सिमम आपने थ्री वर्ड्स का अपने चैनल का नेम लिखना है। तो सिंपल यहाँ पर मैं सिंपल लिख लेता हूँ एडिट करने के बाद। मेरा जैसे नेम अली रज़ा है तो मैंने टेक के रिलेटिव वीडियोस बनानी थी तो मैं अब लिख लेता हूँ अली टेक के नाम से, ठीक है। सिंपल यहाँ पर मैं अली टेक लिख लेता हूँ। जैसे ही मैंने अली टेक लिख किया, सिंपल सेव पर क्लिक कर देता हूँ। आपने अपनी कैटेगरी के हिसाब से अपने चैनल का नेम लिखना है, जिससे आपके जो चैनल की जो शनाख्त होती है वो आपके चैनल का नाम होता है। तो जैसे अगर आपका व्लॉगिंग का चैनल है तो आप लिख सकते हैं अली व्लॉग।
अगर आपका फूड का चैनल है, अगर आप फूड की वीडियोस बनाते हैं तो अली फूड्स, या आप अपने हिसाब से आपने एक यूनिक नेम रखना है, ठीक है। वो रखने के बाद आप सिंपल सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। जैसे आप सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे, आगे आपको नीचे कह रहा है क्रिएट चैनल, ठीक हो गया। सिंपल आपने क्रिएट चैनल पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा चैनल सक्सेसफुली क्रिएट हो चुका। यहाँ पर देखें अली टेक, ऊपर भी लोगो शो नहीं हो रहा, मैं रिफ्रेश करता हूँ। जैसे मैं रिफ्रेश थोड़ा सा करूंगा, ये देखें मेरा लोगो भी शो हो चुका है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं होम है, प्लेलिस्ट है, चैनल है, अबाउट है। यहाँ पर मेरा एक प्रॉपर चैनल क्रिएट हो चुका है। आप भी इस तरह से अपना चैनल क्रिएट कर सकते हैं। तो अभी होम सेक्शन के अंदर कोई वीडियो नहीं है, यहाँ पर आप देख भी सकते हैं अभी हमने कोई वीडियो क्रिएट ही नहीं की। मैं फ्रेंड आगे ये भी शेयर करूंगा कि किस तरह से आपने वीडियो को अपलोड करना है यूट्यूब के ऊपर, जिससे आपके वीडियो के वायरल होने के चांसेस बढ़ जाएंगे, और किस तरह से आपने वीडियो को एडिट करना है। एक पूरी यूट्यूब की सीरीज़ ही होने वाली है, तो इस चैनल को भी से सब्सक्राइब करके रख लें, बेल नोटिफिकेशन को लाजमी से ऑन करके रख लीजिएगा। तो इस तरह से आप एक प्रॉपर यूट्यूब का चैनल क्रिएट कर सकते हैं। अभी इसका बैनर भी रहता है, अभी काफ़ी ज़्यादा चीज़ें हैं जो आपके साथ शेयर करनी है। तो फ्रेंड उम्मीद करता हूं कि आज की वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर आपको फिर भी कोई क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपको फुली रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। तो फ्रेंड मिलते हैं नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, सेफ रहें, सिक्योर रहें। अल्लाह हाफिज़।